आखिर भारत दुनिया भर का कचरा क्यों खरीद रहा है? ऐसी क्या वजह है कि दुनिया के लगभग 25 देश कई metric ton कचरा भारत को बेच रहे हैं? भारत में तो ऑलरेडी इतना कूड़ा कचरा मौजूद है, तो फिर भारत को दुनिया भर की गंदगी अपने देश मंगवाने की क्या जरूरत है? भारत इस कचरे से क्या करता है? क्या है भारत में आने वाले कचरे का असली सच? चलिए जानते हैं। दोस्तों, हमारी भारत की आबादी कितनी ज़्यादा है ये तो आप जानते ही हैं, और जितनी ज़्यादा यहाँ की आबादी है उससे कहीं ज़्यादा यहाँ के लोग कचरा फैलाते हैं। लेकिन क्या कभी आपने ये सोचने की कोशिश की है कि इतना ज़्यादा खुद का कचरा होने के बावजूद आखिर क्यों भारत दुनिया भर के 25 देशों से कचरा खरीद रहा है? अब ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि भारत हर साल 4300 करोड़ किलो कचरा अपने देश मंगवाता है, जिसमें से कुछ इलेक्ट्रॉनिक waste होता है तो कुछ प्लास्टिक waste, और प्लास्टिक waste में कुछ ऐसे waste मटेरियल भी मौजूद होते हैं जिन्हें रिसाइकल नहीं किया जा सकता। तो फिर ऐसी कौन सी ज़रूरत है जो सिर्फ कचरे से ही पूरी हो सकती है? दोस्तों, हम आपको आगे कुछ बताएंगे, उससे पहले एक बार इस सड़क पे भी ध्यान दे दीजिए। ये एक ऐसी सड़क है जो 12 राज्यों को जोड़ती है। इस पूरी सड़क की लंबाई लगभग 1 लाख किलोमीटर है। पर क्या आपको मालूम है कितनी शानदार और मजबूत सड़क को किसी और चीज़ से नहीं बल्कि प्लास्टिक waste मटेरियल से बनाया गया है, जिसमें 1 किलोमीटर की सड़क बनाने के लिए 1 टन प्लास्टिक का इस्तेमाल हुआ है। वैसे देखा जाए तो आइडिया बुरा नहीं है। बाकी चीज़ों के मुकाबले प्लास्टिक waste से सड़क बनाना काफ़ी किफ़ायती साबित हो रहा है। लेकिन क्या केवल सड़क बनाने के लिए भारत इतना सारा कचरा दूसरे देशों से मंगा रहा है? क्योंकि अगर ऐसा होता तो न जाने भारत में कितनी सारी मजबूत सड़कें बन चुकी होती। असल में दोस्तों, भारत में कचरे से और भी कई सारी चीज़ें बनाई जा रही हैं, क्योंकि भारत सरकार ही नहीं बल्कि यहाँ के लोग भी अपने जुगाड़ू दिमाग का इस्तेमाल करके शानदार कारनामे करना नहीं भूलते हैं। अब जैसे कि आप प्रोफेसर सतीश कुमार से ही मिल लीजिए, जिन्होंने पेट्रोल और डीजल के बढ़ते दामों पर लगाम लगाने का तरीका ढूंढ लिया है, जहां इन्होंने एक ऐसी तकनीक का आविष्कार किया है जो प्लास्टिक के कचरे से पेट्रोल और डीजल बनाने का काम करती है। और सबसे ज़्यादा हैरान करने वाली चीज़ तो ये है कि पायरोलिसिस नाम की अपनी इस तकनीक के जरिए सतीश कुमार उस प्लास्टिक waste को भी रिसाइकल कर लेते हैं जिसे रिसाइकल नहीं किया जा सकता। तभी तो 500 किलोग्राम प्लास्टिक waste से ये लगभग 400 लीटर पेट्रोल बना लेते हैं। ठीक इसी तरह आज राजस्थान के भीलवाड़ा जिले में रहने वाले आदित्य बांगर नाम के नवयुवक ने ऐसा कमाल करके दिखाया है कि आप सोच भी नहीं सकते। 17 साल के इस लड़के ने एक ऐसी कंपनी डेवलप की है जिसका नाम ट्रैश टू ट्रेजर है। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि आदित्य की ये कंपनी प्लास्टिक waste मटेरियल से कपड़ा बनाने का काम करती है। हर रोज इनकी फैक्ट्री में 10,000 टन कचरे को रिसाइकल करके कपड़ा बनाया जाता है, जो कि वाकई में बहुत इनोवेटिव तरीका है। भला किसने सोचा होगा कि उसके द्वारा पहने जाने वाले कपड़े भी अब कचरे से बनकर तैयार हो रहे हैं। पर अभी तो सिर्फ शुरुआत है, क्योंकि कोयम्बटूर के श्रीराम इंजीनियरिंग कॉलेज और C S I R I I M T Trivandrum के वैज्ञानिकों की एक टीम ने एल्यूमिनियम स्क्रैप को रिसाइकल करने के लिए कम लागत वाली एक नई तकनीक विकसित की है। इनकी इस तकनीक में इंडस्ट्री से निकलने वाले खतरनाक कचरे जैसे कि एल्यूमिनियम एलॉयज मिक्स्ड और स्क्रैप को एक साथ जोड़कर उन्हें बहुत ही आसानी से रिसाइकल किया जा सकता है। वहीं एक रिपोर्ट में ये तक कहा जा रहा है कि ऑटोमोबाइल स्क्रैप से भारत की रिसाइकलिंग टेक्निक 2025 तक 10 मिलियन टन स्टील पैदा करने में सक्षम हो जाएगी। इतना ही नहीं, इससे 1.4 मिलियन टन आयरन ओर भी प्रोड्यूस किया जा सकता है।
यानी अगर साफ शब्दों में कहा जाए तो रिसाइकलिंग के ये नए नए तरीके भारत में तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। पर सवाल ये आता है कि क्या इन सारी चीज़ों से भारत को फायदा होगा? दोस्तों, आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि जब एक टन पेपर को रिसाइकल किया जाता है तो उसकी वजह से सत्रह पेड़ बचाए जा सकते हैं। ढाई बैरल ऑयल, चार हज़ार किलोवाट बिजली, चार क्यूबिक मीटर लैंड फील्ड और तीस हज़ार सात सौ अस्सी लीटर पानी। ये सारी चीज़ें केवल एक टन पेपर को रिसाइकल करके बचाई जा सकती हैं, क्योंकि पेपर को रिसाइकल करने से न केवल नए पेपर को बनाने में लगने वाली चीज़ों को बचाया जा सकता है, बल्कि जिस जगह पर पेपर को इकट्ठा किया जाता है, यानी कि जो लैंडफील्ड होती है, उसका भी बचाव होता है। अब सोच लीजिए कि ये रिसाइकलिंग टेक्निक इतनी ज़्यादा ज़बरदस्त है, पर दोस्तों इस तकनीक में कुछ खामियां भी हैं। जैसे कि भारत यूनाइटेड स्टेट्स और यूरोपियन देशों से कचरा तो इकट्ठा करता ही है, लेकिन पाकिस्तान और बांग्लादेश जैसे देश भी हैं जहां से कचरा हमारे भारत में आता है। ऐसी पर्दे के पीछे छुपी हुई बहुत सी कंपनियां हैं जो भारत को पाकिस्तान और बांग्लादेश का कचरा भेजती हैं। पर यहाँ पर भी ये बात सोचने वाली है कि आखिर इतने सारे देश भारत को ही कचरा क्यों दे रहे हैं? तो भाई इसके पीछे उन देशों का फायदा है, क्योंकि अगर यूनाइटेड स्टेट्स में कंप्यूटर के इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट को रिसाइकल किया जाता है तो उसमें पूरे बीस डॉलर का खर्च आता है। वहीं अगर यूनाइटेड स्टेट्स भारत को एक कचरा बेचता है तो उसे सिर्फ सात सौ रुपये का खर्च आता है, जिसकी वजह से यूनाइटेड स्टेट्स जैसे दूसरे देश अपने कचरे से मुक्त हो जाते हैं और भारत को भी इन कचरे से फायदा होता है। पर दोस्तों, ज़रूरी नहीं कि ये पूरा प्रोसेस फायदेमंद ही हो, क्योंकि इससे भारत को कुछ नुकसान भी होता है। जहां हर साल भारत तैंतालीस सौ करोड़ के लगभग कचरा बाहर के देशों से खरीदता है, पर अफसोस की बात यह है कि इतने भारी भरकम कचरे में से केवल ग्यारह दशमलव नौ मिलियन टन कचरे को ही रिसाइकल किया जाता है। बाकी का तीस मिलियन टन कचरा डंप कर दिया जाता है और इतने सारे कचरे को डंप करने के लिए बहुत बड़ी ज़मीन की ज़रूरत पड़ती है। पर इससे भी ज़्यादा बड़ी बात यह है कि ये केवल बाहर से आया हुआ कचरा है। भारत में खुद हर रोज़ पंद्रह हज़ार तीन सौ बयालीस टन कचरा निकलता है, जिसे ढंग से रिसाइकल भी नहीं किया जाता। इस कचरे को एक एरिया में डंप किया जाता है, पर जिस तरीके से हमारे देश में कचरे की तादाद लगातार बढ़ती जा रही है, उसे देखकर ये कहना गलत नहीं होगा कि आने वाले समय में हमारे देश में कचरा डालने के लिए सरकार को एक पूरा का पूरा शहर तैयार करना होगा। क्योंकि अगर इतना सारा कचरा एक ही जगह पर इकट्ठा होने लग जाए तो जाहिर सी बात है कि उसके आसपास रहने वाले लोगों को तकलीफ होगी, जिसकी वजह से एक शहर तो केवल कचरा फेंकने के लिए ही रिजर्व करके रखना पड़ेगा। और इससे भी बड़ी बात यह है कि ये वो कचरा है जिसे आज की टेक्नोलॉजी के हिसाब से रिसाइकल नहीं किया जा सकता। और यही कारण है कि भारत में लगातार पोल्यूशन बढ़ता जा रहा है, लोगों के बीमार होने की दर बढ़ती चली जा रही है और देश के कुछ इलाकों में तो इतने बुरे हालात हैं कि वहां मौजूद कचरे की वजह से सांस लेना तक मुश्किल है। कुल मिलाकर देखा जाए तो हमारा देश भारत दुनिया के अलग अलग देशों से कचरा मंगा तो रहा है और उसका सही तरीके से इस्तेमाल भी किया जा रहा है, लेकिन ये जो इस्तेमाल है ये उतने ज़्यादा बड़े लेवल पे नहीं किया जा रहा है जिस लेवल पे कचरे को मंगवाया जा रहा है उसके हिसाब से। अगर मान लीजिए कि हमारे देश में वेस्ट मटेरियल से बनने वाली चीज़ों की संख्या ज़्यादा होती तो प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन अभी भारत इस तरह की टेक्नोलॉजी में बस शुरुआत कर रहा है, धीरे धीरे प्रोग्रेस ज़रूर होगा, लेकिन तब तक बहुत ही बड़ी मात्रा में भारत में कचरा इकट्ठा हो जाएगा, जिसकी वजह से आने वाले समय में भारत के अंदर पोल्यूशन का स्तर और भी बढ़ जाएगा और अफसोस हम उसमें कुछ कर भी नहीं सकते।
दोस्तों, हमारे देश में जो वेस्ट मैनेजमेंट है, यानी कि सॉलिड और लिक्विड वेस्ट मैनेजमेंट है, और जो हमारी रिसाइकलिंग इंडस्ट्री है, अगर इसे सही तरीके से अपनाए, इसका बेहतर उपयोग करे, तो इससे काफ़ी कुछ बनाकर तैयार किया जा सकता है और बहुत सारे पेड़ पौधे और काफ़ी इलेक्ट्रिसिटी ये सब कुछ बचाई जा सकते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी फ़ायदा होगा। पर दोस्तों, हमारे देश में कोई इन चीज़ों पे ध्यान ही नहीं दे रहा है, क्योंकि लोगों को पता है उनके घर साफ़ है, उनका मोहल्ला साफ़ है, तो सब कुछ साफ़ है। जबकि ऐसा नहीं है, ये देश भी हमारा है और इसे साफ सुथरा रखने की जिम्मेदारी भी हमारी है, जिसके लिए हमें ही कदम उठाने पड़ेंगे। और पहली बात तो कम से कम कचरा निकालना होगा, और दूसरी बात जो कचरा निकालना है उसको इस तरीके से रखना है कि आगे चलकर उसे रिसाइकल किया जा सके, क्योंकि कई बार लोग सूखे कचरे को गीले कचरे में मिला देते हैं, जिसकी वजह से वो चीज़ें इस्तेमाल करने लायक नहीं बचती और आगे चलकर यही वेस्ट मटेरियल रिसाइकल नहीं हो पाते। हाँ, भले ही आज हमारे देश में कचरे को रिसाइकल करने की टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा विकसित नहीं है, लेकिन अभी हम लोग विकास कर रहे हैं और इस दौरान हमें हर एक मापदंड देख सीख लेनी चाहिए, ताकि आगे चलकर भारत को एक स्वच्छ और बेहतर देश बनाया जा सके। अब खुद ही कल्पना कीजिए, अगर भारत में निकलने वाले हर एक कचरे को रिसाइकल करके उसका दोबारा इस्तेमाल किया जा सके और उससे बनकर तैयार होने वाली चीज़ें लोग खरीद सकें, तो देश में कहीं भी गंदगी नहीं बचेगी। और हमारा देश जो संस्कृति और सभ्यता में इतना ज़्यादा अमीर है, अगर इसी देश में कचरा लगभग खत्म हो जाएगा तो आप सोच लीजिए हम किस लेवल पे पहुंच जाएंगे। इसलिए आप न केवल अपने आसपास के माहौल को साफ सुथरा रखें, बल्कि कचरे को सही जगह पर पहुंचाने का काम भी आप ही का है, ताकि उसका दोबारा से इस्तेमाल हो सके और देश आगे बढ़ सके। बाकी आपका इस पर क्या कहना है, कमेंट में फटाफट लिखकर भेजिए और इसी तरह की वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। धन्यवाद।